गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज की जो अपनी क्लास होगी उसके अंदर अपना टॉपिक है average औसत। तो उसको अपन कंप्लीट करेंगे। ये अपना थर्ड टॉपिक है और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है patwari के एग्ज़ाम के लिए। जो राजस्थान में patwari की एग्ज़ाम होगी उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो अप्रोक्स अपन तीन लेक्चर में इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो सारे तीनों के तीनों चैप्टर आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि बेसिकली जो अपना average होता है, average वर्ड अपन कहाँ सुनते हैं? तो पहली चीज़ होती है कि जैसे कोई गाड़ी जा रही है या जयपुर से कोई गाड़ी लेके आया, जैसे अलवर कोई गाड़ी आई या झुंझुनू कोई गाड़ी आई, तो अपन सबसे पहले उससे पूछते हैं कि आपकी गाड़ी का average क्या है, इसका average क्या है। Average मतलब उससे अपन ये कैलकुलेट कर लेते हैं कि एक किलोमीटर के अंदर वो कितना ऑयल ले रही है या कितने रुपए उसमें खर्च हो रहे हैं। एक किलोमीटर जाने में वो गाड़ी कितने रुपए का तेल वो काम में लेती है या कितने रुपए खर्च हो रहे हैं, तो वो चीज़ अपने को किस चीज़ से पता चलती है? Average से ही पता चलती है। तो average के बेसिक क्वेश्चन हैं। सबसे जो फर्स्ट अपना इम्पोर्टेंट जो इसका फॉर्मूला है वो सभी जानते हैं average का, औसत बराबर राशियों का योग बट्टे राशियों की संख्या, राशियों का योग बट्टे राशियों की संख्या। ये इसका बेसिक फॉर्मूला है। मतलब टोटल नंबर्स हैं उनको काउंट करना है और डिवाइड करना है उन नंबर्स की कि कितने नंबर्स हैं उनसे उसको डिवाइड करना है। ये तो अपना बेसिक क्वेश्चन हो गया average का। अब अपने को राशियों की संख्या निकालनी हो तो अपन निकाल सकते हैं औसत बट्टे राशियों का योग। ये चीज़ अपन कर देंगे तो अपने पास राशियों की संख्या आ जाएगी। या राशियों का योग निकालना हो तो औसत इंटू राशियों की संख्या, ये करके अपन फाइंड आउट कर सकते हैं। ये तो बेसिक फॉर्मूले की बात हुई। अब अपन आगे चलते हैं, एक इस फॉर्मूले पे बेस्ड अपन क्वेश्चन भी, एक क्वेश्चन भी देख लेते हैं।
सबसे फर्स्ट जो अपना क्वेश्चन है वो है नौ आमों का वजन दे रखा है अपने को। नौ आमों का वजन दे रखा है अपने को। पचास K G, sixty K G, sixty five K G, sixty two K G, sixty seven, seventy, sixty four, forty five, forty eight gram हो तो उनका औसत वजन क्या होगा? Average वेट, average वेट अपने को कैलकुलेट करने के लिए बोल रहा है। अपने को वेट पता है तो सबसे पहले वेट जो अपने को दे रखा है उसका अपन क्या करेंगे, सम करेंगे ऊपर fifty plus sixty plus sixty five plus sixty two plus sixty seven plus seventy plus sixty four plus forty five plus forty eight. इनको अपन डिवाइड करेंगे। Average अपन फाइंड आउट कर रहे हैं, किससे डिवाइड करेंगे? टोटल नंबर्स एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो इसको नाइन से अपन ने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। इनको ऐड किया तो अपने पास आया पाँच सौ इकतीस बट्टे नौ, तो आंसर अपने पास आ गया फिफ्टी नाइन ग्राम। ये चीज अपनी क्या होगी, average हो गई। सेकंड टाइप, ये तो हो गई बेसिक टाइप। अब सेकंड टाइप पे अपन चलते हैं। सेकंड टाइप में अपने पास कौन से क्वेश्चन होंगे? जब किसी क्वेश्चन में औसत वजन, औसत आयु, या तो क्या दिया हुआ होगा अपने को, औसत वजन, या अपने पास क्या होगी, औसत आयु, ये दोनों अपने को गिवन हो तो औसत का मतलब होता है, तो औसत वजन ये बोले तो वो किसका होता है, प्रत्येक का, प्रत्येक का वजन होता है। अपन क्वेश्चन देखते हैं। किसी कक्षा के पंद्रह छात्रों का औसत वजन अठारह केजी है। पंद्रह छात्रों का औसत वजन कितना दे रखा है अपने को, अठारह केजी दे रखा है, तथा दस छात्राओं का औसत वजन बारह केजी है।
दस छात्राओं का औसत वजन है बारह के जी, तो कक्षा में सभी छात्रों का औसत वजन क्या होगा? सभी का अपने को औसत वजन पूछा है, ये अपने पास क्वेश्चन है। तो सबसे पहले पंद्रह छात्रों का औसत वजन अपने को पता है, तो इससे अपन टोटल वजन कैलकुलेट कर लेते हैं। टोटल वजन पहले छात्रों का कैलकुलेट कर लेते हैं, फिर छात्राओं का कर लेंगे। तो फिफ्टीन इंटू एटीन ये आ गया अपने पास टू सेवेंटी, और छात्राओं का कुल वजन कितना हो गया, इसको मैं कर दिया टेन इंटू ट्वेल्व बराबर वन ट्वेंटी। तो ये अपने पास क्या आ गया, कुल वजन, कुल वजन निकल के आ गया। अब कुल वजन छात्र और छात्राओं का कुल वजन कितना हुआ, टू सेवेंटी प्लस वन ट्वेंटी, तीन सौ नब्बे। और टोटल अपने पास छात्र कितने हो गए, टोटल छात्र कितने हो गए अपने पास, टोटल छात्र यहाँ पे हो गए पंद्रह तो हैं अपने पास छात्र और टेन है अपने पास छात्राएँ, तो टोटल हो गए मेरे पास ट्वेंटी फाइव, दोनों को ऐड किया छात्र छात्राओं को। तो औसत वजन कितना हो जाएगा, average मतलब three ninety divided by total number of students, तो स्टूडेंट्स कितने हो गए अपने पास ट्वेंटी फाइव, तो आंसर आ जाएगा अपना फिफ्टीन पॉइंट सिक्स के जी। तीन सौ नब्बे बटा पच्चीस बराबर पंद्रह पॉइंट छः के जी इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट इसी टाइप का अपन एक क्वेश्चन और देखेंगे, टाइप सेकंड का ही। टाइप सेकंड का ही दूसरा क्वेश्चन है, आठ टीवी व सात रेडियो का मूल्य, eight TV plus seven radio, आठ टीवी व सात रेडियो का मूल्य अपने को दे रखा है सत्ताईस हजार तीन सौ पचास रुपये। यदि एक रेडियो का औसत मूल्य, एक रेडियो का औसत मूल्य दो सौ पचास रुपये है, तो बताओ एक टीवी का औसत मूल्य क्या होगा। एक टीवी का औसत मूल्य अपने को पूछा है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को अपन कैसे करते हैं, अपने पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, नहीं सात, सात अपने पास क्या है, one two three four five six seven, सात अपने पास है रेडियो। जब एक रेडियो का औसत मूल्य ढाई सौ है तो मैंने एक बात बोली थी, जो औसत मूल्य होता है वो प्रत्येक का होता है, तो इसका ढाई सौ है तो इसका भी टू फिफ्टी होगा, इसका भी टू फिफ्टी होगा, इसका भी टू फिफ्टी होगा, इसका भी टू फिफ्टी, ऐसे सबका क्या होगा ये टू फिफ्टी, मतलब प्रत्येक का कितना है दो सौ पचास रुपये। तो सात रेडियो का अपने पास जो मूल्य निकल के आएगा वो कितना होगा, दो सौ पचास गुणा सात, मैं ऐसे लिख सकता हूँ इस चीज़ को, तो वो मेरे पास निकल के आता है सत्रह सौ पचास रुपये। अब सात मेरे पास रेडियो का मूल्य निकल के आ गया और आठ टीवी और सात रेडियो का मूल्य ये है, तो इसमें से मैं इस चीज को माइनस कर दूं, सात रेडियो के मूल्य को मैं इसमें से घटा दूं तो मेरे पास आठ टीवी का मूल्य आ जाएगा। तो आठ टीवी किसके बराबर हो जाएंगे, आठ टीवी का मूल्य मेरे पास क्या आ जाएगा, सत्ताईस तीन सौ पचास माइनस सत्रह सौ पचास, इसको मैंने माइनस किया तो मेरे पास आता है निकल के पच्चीस हजार छः सौ। अब आठ टीवी का मूल्य, ये जो चीज़ है ये है आठ टीवी का मूल्य, पच्चीस हजार छः सौ मेरे पास है आठ टीवी का मूल्य, तो एक टीवी का मूल्य क्या हो जाएगा, पच्चीस हजार छः सौ को मैं डिवाइड कर दूंगा आठ से, तो मेरे पास निकल के आता है बत्तीस सौ रुपये। जो एक टीवी का मूल्य है वो होगा मेरे पास बत्तीस सौ रुपये। यही चीज़ अपने को कैलकुलेट करनी है।